नमस्कार साथियों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि 6 से 12 महीने के बच्चे को खाने में क्या देना चाहिए। तो साथियों, बच्चा जन्म से लेकर 6 या 8 महीने तक तो माँ का दूध पीता है। कम से कम 6 महीने के बाद बच्चे को कुछ ऊपर के अनाज और खाने की ज़रूरत होती है। इसमें हम आज आपको बताएंगे कि बच्चे की खाने की शुरुआत कैसे करेंगे, इन्हें क्या चीज़ खाने को देना है, कितनी मात्रा में देना है और किस तरह से खाने को बढ़ाना है। हाँ तो साथियों, सबसे पहले क्या खाने को देना है, इसकी शुरुआत कैसे करें, मैं आपको बताने जा रही हूँ। सबसे पहले आप वीट या राइस स्टार्ट कर सकते हैं। वीट दलिया के फॉर्म में या फिर सूजी के फॉर्म में होता है। दलिया की आप खीर जैसी बना लीजिए या फिर सूजी की खीर बना लीजिए। मीठा की मात्रा थोड़ा कम रखिए। शुरुआत के 2-3 दिन तक 2-3 चम्मच खिलाइए। जब 2-3 चम्मच अच्छे से खा ले तो आगे उसकी मात्रा थोड़ी-थोड़ी बढ़ा दीजिए। और फिर शुरू के 6 महीने मात्रा बढ़ाकर आधी कटोरी से 1 कटोरी तक कर दीजिए। इसके अलावा राइस की खीर, फिर पालक का साग, एप्पल मैश करा हुआ, चीकू मैश करा हुआ, बनाना मैश करा हुआ आप खिला सकते हैं। जो भी आप खाना बच्चे को देंगे शुरू के 6 से 8 महीने तक वह एकदम मैश किया हुआ होना चाहिए, पतले फॉर्म में होना चाहिए। इसके लिए आप उसे उबाल करके अच्छे से मैश करके खिला सकते हैं या फिर मिक्सर ग्राइंडर करके खिला सकते हैं। इस बीच में आपको बच्चे को माँ का दूध पिलाना नहीं छोड़ना है, क्योंकि माँ का दूध बच्चे के लिए बहुत आवश्यक है और बच्चे को माँ की दूध की ज़रूरत है, क्योंकि पूरी मात्रा में बच्चा खाना नहीं लेता है। आपको ध्यान किस बात का रखना है कि बच्चे की लेटरिन कैसी हो रही है, उसको डाइजेशन ठीक से हो रहा है, किसी चीज़ से एलर्जी तो नहीं हो रही है, वह उल्टी तो नहीं कर रहा है, खाना खिलाने से उसे फंदा तो नहीं लग रहा है। अब बात करते हैं 10 से 12 महीने के बच्चे की। खाना आपको यही रखना है, बस जो मैश किया हुआ खाना है उसका मात्रा धीरे-धीरे चेंज करना है। जैसे जैसे आप मात्रा बढ़ाएंगे बच्चे के लिए आसान होता जाएगा, धीरे-धीरे वह स्वादिष्ट खाना खाना सीख जाएगा। इस बीच में आप दूध की मात्रा कम करते जाएंगे और फिर थोड़ा ऊपर का दूध शुरू कर देंगे। याद रखना है, ऊपर का जो दूध यूज़ करेंगे वह टोन दूध होना चाहिए। टोन का मतलब है ज़्यादा गाढ़ा और मलाई वाला दूध बच्चा नहीं पचा पाएगा। अब बात आती है 10 से 12 महीने के बच्चे की। अब बच्चे के दांत आ गए हैं, इसलिए अब हम थोड़ा सॉलिड फॉर्म बढ़ा सकते हैं।
अब बच्चा सेब खा सकता है, पनीर खा सकता है, बिस्किट खा सकता है, रोटी दूध में घोलकर दे सकते हैं। बस याद रखिए, आप 10 से 12 महीने के बच्चों को टेस्ट का पता लगना शुरू हो जाता है। याद रखिए, आप शाकाहारी हैं या मांसाहारी, हर प्रकार के भोजन देने हैं, थोड़ी सी मात्रा में, एक दिन में, एक टाइम में, एक बार में। याद रखिए, खाना खाने से पहले बच्चे को हर चीज़ हिसाब से देना है, क्योंकि बच्चे की किडनी अच्छे से डेवलप नहीं हुई है, इसलिए मीठा और नमक हल्के मात्रा में देना है। पर जो चीज़ दे रहे हैं उसमें थोड़ा टेस्ट होना चाहिए। साथियों, अब हम बात करेंगे इस तरीके से बच्चों को खाना देने से क्या-क्या प्रॉब्लम आ सकती हैं। हो सकता है आपने जो बच्चे को चीज़ दी हो वह उसको पसंद ना हो। कुछ बच्चे मीठा पसंद करते हैं, कुछ बच्चे नमकीन पसंद करते हैं। आप उसके लिए परेशान ना हों, वह जो पसंद करता है उसे वह चीज़ खिलाइए। बीच-बीच में उसको नए टेस्ट भी देते रहिए। हो सकता है बच्चा बहुत ज़्यादा उल्टी कर रहा हो, उसे दस्त हो रहे हों, वह खाना बिल्कुल नहीं चाहता हो, चिड़चिड़ा हो गया हो। अगर ऐसा कुछ भी है तो आप एक बार ज़रूर डॉक्टर की सलाह लीजिए। अपना दूध देना मत बंद करिए। यदि आपको मेरी यह वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना।